नमस्कार दोस्तों, ऐसा कि आप सभी को पता ही होगा कि आज राजस्थान की राजधानी जयपुर में गठबंधन की पार्टी आरएलपी और आज़ाद समाज पार्टी की महारैली है। आपको बता दें कि सत्ता संकल्प यात्रा और सत्ता संकल्प महारैली आज राजस्थान में हो रही है। आपको बता दें कि राजस्थान के जयपुर में चौमू पुलिया के विद्यानगर विद्याधर नगर स्टेडियम में आपको बता दें कि आयोजित सत्रह संकल्प महारैली के लिए जो यात्रा है वो निकाली गई, जिसमें भीम आर्मी प्रमुख चंद्रशेखर आज़ाद और हनुमान बेनीवाल पहुँचे। पहले इन्होंने आपको बता दें कि सत्ता संकल्प यात्रा की गाड़ी से कई किलोमीटर तक यात्रा निकाली। इसके बाद आपको बता दें कि वो उस महारैली को संबोधित करने पहुँचे, जहाँ पर ये पूरा कार्यक्रम रखा गया था। दरअसल आपको बता दें कि राजस्थान में होने वाले विधानसभा चुनावों को लेकर आज़ाद समाज पार्टी और आरएलपी पार्टी का गठबंधन हो चुका है। यह गठबंधन आपको बता दें कि राजस्थान में 200 सीटों पर चुनाव लड़ने वाला है। साथ ही साथ आज यह भी बता दिया जाएगा कि आरएलपी की पार्टी की तरफ से या आज़ाद समाज पार्टी की तरफ से किसको मुख्यमंत्री का प्रत्याशी बनाया जाएगा। फिलहाल आपकी क्या राय है, क्या यह गठबंधन राजस्थान में एक बड़ी जीत हासिल कर पाएगा? क्या राजस्थान की राजनीति में बड़ा बदलाव होने वाला है, जिस तरीके से हनुमान बेनीवाल और चंद्रशेखर आज़ाद एक हुए हैं? इस गठबंधन पर आपकी क्या राय है और राजस्थान में आप किसकी सरकार, किसको सीएम देखना चाहते हैं? अपनी कीमती प्रतिक्रिया हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। धन्यवाद।